नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम फिर आप सभी लोगों के लिए एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई दुनिया भर की कुछ बड़ी और काम की खबरें लेकर आ चुके हैं। शुरू करते हैं आज का वीडियो और एयरलाइंस यहाँ पर सबसे पहली और सबसे बड़ी खबर आ रही है ब्रिटेन से। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर यूके ने हांगकांग के लोगों के लिए नया वीज़ा शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि ये नए वीज़ा के फैसिलिटीज़ से हांगकांग के लोगों को अब यूके की नागरिकता मिल सकती है। ये नया नियम यहाँ पर ब्रिटेन इसलिए लेकर आया है क्योंकि इससे पहले चाइना ने हांगकांग के लोगों के ऊपर कुछ सिक्योरिटी लॉ के तहत रिस्ट्रिक्शन लगा दिया था। इसी को देखते हुए अब यहाँ पर यूके ने हांगकांग के लोगों को नागरिकता देने के लिए अपने वीज़ा में बदलाव किया है। चलते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ जो आ रही है सऊदी अरेबिया से। फ्रेंड्स, यहाँ पर सऊदी के जवाजात से एक ज़रूरी जानकारी आ रही है, जहाँ पर सऊदी के जवाजात ने ये जानकारी दी है कि जो लोग भी सऊदी अरेबिया से एग्जिट वीज़ा लगवाकर दूसरे देश में गए हुए हैं और अपना वीज़ा ख़त्म होने से पहले वापस नहीं आते हैं तो ऐसे लोगों के ऊपर तीन साल का प्रतिबंध लग जाएगा, यानी कि वो तीन सालों तक सऊदी अरेबिया में नहीं आ सकते। आपको बता दें कि यहाँ पर सऊदी अरेबिया और भारत के बीच में अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें पिछले दस महीने से बंद हैं और बहुत सारे लोग इस समय भारत में फंसे हुए हैं जो कि सऊदी अरेबिया नहीं जा पा रहे हैं। यहाँ पर लोगों के पास अब केवल एक ही रास्ता बचता है कि उनका वीज़ा ख़त्म ना हो, उसके लिए वो सऊदी अरेबिया दुबई के रास्ते जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए उनको तकरीबन सत्तर हज़ार से अस्सी हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे जब ही जाकर वो दुबई के रास्ते सऊदी अरेबिया जा सकते हैं। आपको बता दें कि इसको लेकर पूरी एक डिटेल जानकारी वाली वीडियो हमने पहले ही बना रखी है, जिसमें जो सऊदी के जवाजात से जो जानकारी आई है उसको पूरे डिटेल में समझाया है। ये वीडियो पहले ही हमारे चैनल पर मौजूद है, यदि आपको वो वीडियो देखनी है तो आई के बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। अभी चलते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ जो आ रही है इटली से। फ्रेंड्स, यहाँ पर इटली ने भी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को लेकर एक बड़ी जानकारी दी है, जिसमें वह ब्राज़ील के ऊपर जो प्रतिबंध लगाया हुआ था अब उस प्रतिबंध को 15 फरवरी तक बढ़ा रही है। आपको बता दें कि इटली ने नए कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए ब्राज़ील से 16 जनवरी से अपनी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें बंद की हुई हैं और अब यहां पर इस रिस्ट्रिक्शन को 15 फरवरी तक और आगे बढ़ाया जा रहा है। चलते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ जो आ रही है Qatar Airways से। फ्रेंड्स, यहाँ पर Qatar Airways अपनी नई अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें शुरू कर रही है और वो भी यहाँ पर यूएस के लिए, मतलब कि अब अमेरिका के लिए Qatar Airways और भी नई उड़ानों की शुरुआत कर रही है और नए डेस्टिनेशन की शुरुआत कर रही है। आपको बता दें कि इसको लेकर Qatar Airways की वेबसाइट पर आपको पूरी फ़्लाइटों की लिस्ट मिल जाएगी कि यूएस के लिए कौन-कौन सी नई उड़ानें Qatar Airways शुरू कर रही है। आपको बता दें कि इस समय दुनिया के बहुत सारे देशों में फ़्लाइटें लिमिटेड तौर पर ऑपरेट हो रही है, लेकिन इसके बावजूद भी मिडल ईस्ट की एयरलाइंस कंपनियां जैसे कि Qatar Airways, एमिरात एयरलाइंस, ये कुछ बड़ी एयरलाइंस कंपनियां हैं जो कि अपनी उड़ानों को अभी भी एक्सपेंड करने में लगी हुई हैं। और ये बड़ी एयरलाइंस कंपनियां इस समय दुनिया के 130-140 लोकेशंस पर अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट कर रही है। अगली बड़ी खबर यहाँ पर ओमान को लेकर आ रही है। फ्रेंड्स, यहाँ पर ओमान एक सप्ताह के लिए फिर दोबारा से अपने land border को बंद कर रही है। आपको बता दें कि यहाँ पर ओमान ने 19 जनवरी से ही अपने land border को बंद किया हुआ है। ये land border ओमान ने नए कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए बंद किया है, क्योंकि यूएई के बहुत सारे पैसेंजर्स में ये केस देखा गया है और यहाँ पर ओमान नहीं चाहता कि यूएई और दूसरे जो मिडल ईस्ट कंट्री के जो लोग हैं वो ओमान में आएँ। यही कारण है कि यहाँ पर ओमान ने land border के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रखी है। लेकिन बात करें यहाँ पर फ़्लाइटों को लेकर तो ओमान में अभी भी इंटरनेशनल फ़्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं, जहाँ पर पैसेंजर्स कोरोना टेस्ट कराकर ट्रैवल कर सकते हैं। चलते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ जो आ रही है Pakistan से। फ्रेंड्स, यहाँ पर Pakistan ने ये सूचना दी है कि वो दुनिया के 24 देशों को ऐसी लिस्ट में डाल रहा है जहां से यदि पैसेंजर्स ट्रैवल करके Pakistan में आते हैं तो उनको ज़रूरी नहीं रहेगा कि वो अपने साथ कोरोना का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर ट्रैवल करें। आपको बता दें कि यहाँ पर Pakistan ने दुनिया के सभी देशों को तीन कैटेगरी के लिस्ट में डाला हुआ है। कैटेगरी ए में उन देशों को रखा गया है जो कि सेफ कंट्री हैं, जहाँ से पैसेंजर्स ट्रैवल करके बिना कोरोना टेस्ट के ही Pakistan में आ सकते हैं। और कैटेगरी सी में उन देशों को रखा गया है जहां पर पैसेंजर्स ट्रैवल करके नहीं आ सकते, मतलब कि ऐसे देश जहां से पैसेंजर्स Pakistan में सीधा ट्रैवल करके नहीं आ सकते हैं। इन देशों में शामिल हैं नीदरलैंड, इसके अलावा साउथ अफ्रीका और भी कई सारे देश हैं जहां से पैसेंजर्स सीधे डायरेक्ट Pakistan में एंट्री नहीं कर सकते हैं। और बाकी के जो कंट्री बच गए हैं उनको कैटेगरी बी में रखा गया है। इसके अलावा अगली जो जानकारी Pakistan से आ रही है वो Vaccine को लेकर आ रही है। फ्रेंड्स, यहाँ पर Pakistan ने भारत से Vaccine नहीं ली है। आपको बता दें कि भारत से Vaccine भारत के लगभग सभी पड़ोसी देशों ने लिया हुआ है, लेकिन Pakistan यहाँ पर Vaccine के लिए चाइना के पास गया है। चाइना से Vaccine लाने के लिए Pakistan ने खुद अपने जहाज़ Pakistan से चाइना में भेजे हैं और वहाँ से 5 लाख Vaccine जो है वो Pakistan Airlines चाइना से लेकर आने वाला है। आपको बता दें कि यहाँ पर चाइना ने Vaccine बहुत पहले ही बना लिया था, लेकिन यहाँ पर दुनिया के बहुत ही कम देश हैं जो कि चाइना की बनी हुई Vaccine को ले रहे हैं। यहाँ पर Pakistan ही एक ऐसा देश है, इसके अलावा दुनिया के एक दो देश और ऐसे हैं जिन्होंने चाइना की Vaccine का अप्रूवल दिया हुआ है और वही देश हैं जो कि चाइना की Vaccine लगवा रहे हैं। चलते हैं अगली खबर की तरफ और ये खबर भी यहाँ पर कोरोना Vaccine को लेकर ही आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर कोरोना Vaccine अब दुनिया के लगभग बहुत सारे देशों में लगनी शुरू हो गई है और बहुत सारे लोगों को अब तक कोरोना वायरस की वैक्सीन लग भी चुकी है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल आता है कि जिन लोगों को वैक्सीन लग चुकी है, यदि वो लोग फ़्लाइट से ट्रैवल करते हैं तो क्या उनको कोरोना टेस्ट कराना ज़रूरी है और क्या उनको यहाँ पर क्वारंटीन ज़रूरी रहेगा? तो इसके लिए आइटा यहाँ पर ट्रैवल पास लेकर आ चुकी है और इस ट्रैवल पास में पैसेंजर्स का सारा डेटा सेव होगा कि उन्होंने कब वैक्सीन लगाई है, कब उन्होंने कोरोना जांच कराया है, जिससे कि वो एक देश से दूसरे देश में बिना कोरोना टेस्ट के ही ट्रैवल कर सकते हैं और वहाँ पर क्वारंटीन की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। लेकिन इसके लिए सबसे पहली और सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि सभी देश यहाँ पर मान्यता दें। आपको बता दें कि यहाँ पर जो लोग वैक्सीन लगा रहे हैं उनकी मान्यता अभी भी दूसरे देश नहीं दे रहे हैं। जैसे कि यदि आप मिडल ईस्ट कंट्री जैसे कि दुबई या फिर सऊदी से वैक्सीन लगाकर भारत में आते हैं तो यहाँ पर भारत जो है उस वैक्सीन की मान्यता नहीं दे रहा है। साथ ही साथ भारत से भी वैक्सीन लगाकर आप दुनिया के दूसरे देशों में जा रहे हैं तो वो देश भी यहाँ पर वैक्सीन की मान्यता नहीं दे रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहली और सबसे ज़रूरी चीज़ यही है कि सभी देश मिलकर एक दूसरे देशों की वैक्सीन की मान्यता देना शुरू करें, जब यहाँ पर ये ट्रैवल पास वैलिड हो सकता है और लोग इस ट्रैवल पास के माध्यम से बिना क्वारंटीन और बिना कोरोना जांच के ट्रैवल कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ जानकारी डोमेस्टिक फ़्लाइटों को लेकर ले लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे बड़ी खबर यहाँ पर पुणे एयरपोर्ट से आ रही है। पुणे एयरपोर्ट अप्रैल और मई महीने में चौदह दिनों के लिए अपने एयरपोर्ट को बंद कर रही है। पुणे एयरपोर्ट पर कई तरह के निर्माण कार्य चल रहे हैं जिससे कि पुणे एयरपोर्ट को बड़े तरीके से डेवलप किया जा सके। यही कारण है कि पुणे एयरपोर्ट को यहाँ पर चौदह दिनों के लिए बंद किया जा रहा है। आपको बता दें कि 26 अप्रैल से लेकर 9 मई तक पुणे एयरपोर्ट बंद रहने वाला है। अगली खबर यहाँ पर इंडिगो एयरलाइंस से आ रही है। इंडिगो एयरलाइंस यहाँ पर कैपेसिटी के मामले में दुनिया के सात बड़े एयरलाइंस कंपनियों की लिस्ट में शामिल हो चुका है। आपको बता दें कि इंडिगो एयरलाइंस भारत की सबसे बड़ी एयरलाइंस कंपनी है जिसका मार्केट शेयर 50 परसेंट से भी ज़्यादा है और अब यहाँ पर इंडिगो एयरलाइंस वर्ल्ड लेवल पर भी अपनी पहचान को दिखा रही है। अगली और आखिरी खबर यहाँ पर जेवर एयरपोर्ट को ले लेते हैं। फ्रेंड्स, जेवर एयरपोर्ट जिसको लेकर ये बताया जा रहा है कि जेवर एयरपोर्ट भारत ही नहीं एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनने वाला है और इस एयरपोर्ट का निर्माण कार्य चालू हो चुका है, जिसका रिव्यू मीटिंग लेने के लिए खुद उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने मीटिंग रखी है और जहां पर वो इसके डेवलपमेंट कार्य का जायजा ले रहे हैं। रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पर जेवर एयरपोर्ट बहुत ही जल्दी, मतलब कि अगले तीन से चार सालों में फर्स्ट फेज़ बनकर तैयार हो जाएगा, जहाँ से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें और डोमेस्टिक उड़ानों की शुरुआत हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बड़ी और काम की खबरें। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले, हम आपके लिए ऐसी खबरें रोज़ाना बेसिस पर लेकर आते रहें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको भी लेटेस्ट जानकारी वाली वीडियो नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे।